नमस्कार and I welcome you to World Affairs. मैं हूं prashant dhawan। Now recently आपने ऐसे आर्टिकल्स पढ़े होंगे कि Prime Minister Modi in Indian uniform is punishable offence, UP court told, notice sent to Prime Minister's office. अब इस पूरे टॉपिक को बहुत ही सरल भाषा में मैं आपको बताऊंगा कि रिसेंटली हुआ क्या है। एक ArmyUniform अगर पीएम मोदी पहनते हैं तो उसको लेकर क्या रिसेंटली, अ, इश्यूज आए थे, क्या डिस्प्यूट से डिस्कस करेंगे यहाँ पर, काफ़ी कुछ यहाँ पे आपको जानने को मिलेगा। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि पहले Indian prime minister to resign from office कौन थे? Who was the first Indian prime minister जिन्होंने ऑफिस से रिजाइन कर लिया था? इंदिरा गांधी, मोरारजी देसाई, देवेगौड़ा या फिर पीवी नरसिम्हा राव। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर। सही आंसर जो है इसका मैं आपको दूंगा वीडियो के एंड में। नाउ ये पूरा इशू शुरू कहाँ से होता है ये आपको पहले समझना होगा। देखिए, प्रयागराज में जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, प्रयागराज आपको पता होगा यूपी में आपको मिलेगा, वहां पर एक एडवोकेट ने एक प्ली डाल दी। आपको पता होगा स्टेट में बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स होते हैं, फिर हाई कोर्ट एक होता है स्टेट में, उसके बाद पूरे देश में आपको मिलेगा एक सुप्रीम कोर्ट। तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में रिसेंटली राकेश नाथ पांडे जो एक एडवोकेट है, इन्होंने एक प्ली डाली। इन्होंने अपनी प्ली में ये कहा कि रिसेंटली नवंबर 4 2021 को नौशेरा जम्मू कश्मीर में जब भारत के प्रधानमंत्री गए तब उस वक्त इन्होंने भारतीय सेना की यूनिफॉर्म पहनी थी। अब राकेश नाथ पांडे साहब के हिसाब से इन्होंने जो प्ली लिखी है उसमें इन्होंने ये डाल दिया कि ये तो सेक्शन 140 के अगेंस्ट है। Section 140 of the Indian Penal Code इनके हिसाब से ये कहता है कि अगर एक आम नागरिक पहनता है आर्मी की यूनिफॉर्म तो ये एक Punishable ऑफेंस है। और उसके बाद प्रयागराज के डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने एक नोटिस सेंड किया है प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस में, जो आपको मिलेगा नई दिल्ली में। अब यहाँ पर आप पूछेंगे तो क्या इसका मतलब ये है कि, अ, कोर्ट मान रहा है कि ये Punishable ऑफेंस है? तो इसका आंसर है नहीं। ये जो लाइन है ना यहाँ पर, PM in army uniform is a punishable offence, ये कहा है पांडे जी ने, जो एडवोकेट है जिन्होंने प्ली डाली है। ये जो लाइन है ऊपर वाली, ये बताई गई है यूपी कोर्ट को, यूपी कोर्ट टोल्ड। तो अभी होगा क्या कि प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस से एक रिप्रेजेंटेटिव पीएम का ये जाएगा प्रयागराज कोर्ट में। अब जो यहाँ पर इशू है समझाएगा कि पीएम मोदी ने ये ArmyUniform क्यों पहनी थी, रीज़न क्या था उसके पीछे, और फिर आगे कोर्ट डिसाइड करेगा कि क्या करना है। अगर आप यहाँ पर यह पूछना चाहते हैं कि क्या पीएम मोदी खुद जाएंगे कोर्ट में, देखिए यूजुअली क्या होता है, मैं आपको ये बता रहा हूँ कि जब भी कोर्ट नोटिस सेंड करता है, चाहे पीएम हो, कोई मिनिस्टर हो, कोई इवन सेक्रेटरी हो, कोई हाई लेवल आईएएस ऑफिसर हो, तो उनके ऑफिस से एक रिप्रेजेंटेटिव जाता है, क्योंकि बहुत से नोटिस इशू होते हैं, अ, चीफ मिनिस्टर्स को, मिनिस्टर्स को, ऑल ओवर इंडिया काफ़ी केस डलते हैं, तो हर जगह तो वो प्रेजेंट होते नहीं है, तो ज़्यादातर रिप्रेजेंटेटिव्स यहाँ पर जाते हैं। और वैसे अगर हम बात करें section 140 of the Indian Penal Code की, एक थोड़ा डिस्कस करते हैं इसको कि यहाँ पर लिखा क्या है।
इन डिटेल अगर आप इस सेक्शन को पढ़ोगे तो यहाँ पर यह लिखा है कि अगर आप कोई गार्ब पहनते हो, कोई टोकन यूज़ करते हो जो यूज़ किए जाते हैं एक सेलर द्वारा, एक एयरमैन द्वारा, तो ये एक Punishable ऑफेंस है अगर आप एक सिविलियन हैं, अगर आप ये पोजीशन होल्ड करते नहीं हैं। ये प्रोविजन क्लैरिफाई करती है कि ये एक्ट प्रूव होना चाहिए कि इस इंटेंशन से करी गई है कि लोगों को बेवकूफ़ बनाया जाए, लोग मान ले कि वो आदमी सोल्जर है। जैसे फॉर एग्जाम्पल एक आम आदमी है, वो किसी मिलिट्री बेस में चला जाए, प्रॉपर ArmyUniform पहन के, पूरे उसके पास बैजेस वगैरह सब कुछ है, और वो वहां पर आर्मी को बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रहा हो कि वो भी एक आर्मी ऑफिसर है या फिर सोल्जर है, तो सेक्शन 140 के अंडर उसको हो सकती है सजा। ये बस मैं आपको एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ ऑफकोर्स। और ये सजा किस टाइप की हो सकती है, देखिए सेक्शन 140 ये कहता है कि या तो यहाँ पर 3 महीने तक की जेल हो सकती है, या तो 500 रुपये तक का फाइन हो सकता है, या दोनों भी हो सकते हैं इन वेरी सीरियस केसेस। अब पीएम मोदी का जो केस है बहुत ही स्पेशल है। पहली बात तो आपने देखा होगा जो ArmyUniform है विद प्रॉपर बैजेस वगैरह, ये काफ़ी बार मूवी स्टार्स पहनते हैं, काफ़ी बार आपने देखा होगा ड्रामा में, नाटक वगैरह में काफ़ी बार पहनी जाती है। ऑब्वियसली वहाँ पर सबको पता होता है कि ड्रामा चल रहा है, एक एक्टर है, वो एक्टर ऑफ कोर्स ये लोगों को बता नहीं रहा कि मैं एक आर्मी ऑफिसर हूँ, सबको पता है मूवी चल रही है, ड्रामा चल रहा है, तो वो केस कंप्लीटली डिफरेंट होता है। पीएम मोदी का केस यहाँ पर कंप्लीटली डिफरेंट है, क्योंकि पहली बात तो जो इनको यूनिफॉर्म है ये मोस्ट प्रोबेबली बीएसएफ ने दी थी। उसके अलावा आप देखोगे पीएम मोदी की जो यूनिफॉर्म है इसमें आपको कोई बैजेस नहीं मिलेंगे, कोई सिंबल वगैरह, कोई इनके कॉलर में कोई रैंक नहीं लिखी हुई, बस इनका यहाँ पे नाम लिखा हुआ है। वो दूर से ही कोई भी पहचान जाएगा कि ये कोई आर्मी ऑफिसर या सोल्जर को इम्पर्सनेट करने की कोशिश नहीं कर रहे, या आप कह सकते हैं एक जो सेलिब्रेशन है विद द आर्मी ऑफिसर्स उसमें शामिल हो रहे हैं बस। तो अब होगा क्या कि प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस की तरफ से एक आदमी जाएगा, अ, प्रयागराज, अ, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, वहाँ पर PMO की तरफ से जो यहाँ पर एक्सप्लेनेशन है वो रखेगा, और उसके बाद कोर्ट यहाँ पर डिसाइड करेगा कि ये केस आगे बढ़ाना है या फिर यहीं पे ख़त्म करना है। बाकी जो ये इशू है, अगर मान लीजिए प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के साथ आता तो ये कंट्रोवर्सी होती भी ना, क्योंकि आपको पता होगा president of India is the supreme commander of the armed forces. तो, अ, कल को ये यूनिफॉर्म पहनना चाहें तो ही can wear the uniform as well. और फाइनली यहाँ पे मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि क्या आप लोग मानते हैं कि पीएम ऑफ इंडिया को ArmyUniform पहन के जाना चाहिए आर्मी के बीच में? क्योंकि देखिए इसके दो तर्क हो सकते हैं। एक तर्क यहाँ पर यह भी है कि पीएम ऑफ इंडिया आज के समय सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा फॉलो किए जाते हैं, he is the most followed politician in the world. तो जब ये यूनिफॉर्म पहनते हैं तो एक तरीके से जो यूथ है उनका भी आकर्षण बढ़ता है आर्मी की तरफ, आर्म फोर्सेज की तरफ। तो लिखिएगा इसके बारे में, मैं जानना चाहूँगा आपका opinion, it can be for और अगेंस्ट इट। आपका जो भी ओपिनियन है वेलकम किया जाएगा कमेंट सेक्शन में। ना वापस आते हैं अपने एमसीक्यू की तरफ कि पहले इंडियन प्राइम मिनिस्टर कौन थे जिन्होंने रिजाइन किया था फ्रॉम ऑफिस। तो सही उत्तर इसका है ऑप्शन, ऑप्शन बी मोरारजी देसाई।
ये पहले नॉन कांग्रेस प्राइम मिनिस्टर थे इंडिया के। 1977 में ये बने prime minister of India Janata party के अंडर, और बाद में 1979 में इनको रिजाइन करना पड़ा जब चरण सिंह ने पुल आउट कर लिया था फ्रॉम द जनता पार्टी, और, अ, उसी की वजह से ही रिजाइंड। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि current affairs के लिए आप प्रॉपरली प्रिपेयर कर पाएँ, इसके लिए मैंने तैयार करी है एक free of cost test series. यहाँ पर जो भी क्वेश्चंस हैं ये मैंने खुद बनाए हैं। It is great for your current affairs preparation. सीधा जाओ कमेंट सेक्शन में, यहाँ पे आपको लिंक मिलेगा free T twenty daily current affair test series. इसको हम टी ट्वेंटी टेस्ट सीरीज क्यों कहते हैं पता नहीं, बस कहते हैं, बट एनीवे यहाँ पे आपको लिंक मिलेगा, इसको आप क्लिक कर सकते हैं और यहाँ पर आप कर पाओगे एनरोल। रोज साढ़े सात बजे यहाँ पर टेस्ट होगा, मंडे से लेकर फ्राइडे तक, सैटरडे संडे यहाँ पे ऑफ होता है। और अगर यहाँ पे आपकी अच्छी रैंक आती है तो आपको अमेजॉन गिफ्ट वाउचर भी मिलेंगे। बहुत से लोग अमेजॉन गिफ्ट वाउचर ऑलरेडी यहाँ पर जीत चुके हैं। You can win them as well. Simply यहाँ पे आपको क्लिक करना है एनरोल पर, कोड यहाँ पे आपसे मांगेंगे, कोड डाल देना यहाँ पर पी डी टेन, और जैसे ही टेस्ट स्टार्ट होने वाला होगा साढ़े सात बजे के आसपास आपको नोटिफिकेशन आ जाएगी। टेस्ट यहाँ पे आप कर सकते हो अटेम्प्ट। बहुत ही ज़रा अच्छा तरीका है ये current affairs के लिए प्रिपेयर करने का। और बाय द वे ये जो टेस्ट है ये हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में आपको मिलेगा। So use the code P D ten and start preparing for current affairs absolutely free of cost.